अजम कविता पढ़ रहे हैं जासी कि रानी की समाधी पर इस कविता को लिखा है सुबद्रा कुमारी चवहान जी ने लिखा है उस समाधी के बारे में बताया है उसके बारे में वर्णन किया है तो आएए देखते हैं कविता इस समादी में छिपी हुई है एक राक की धेरी जलकर जिसने सुतंतरता की दिव्यार्ती फेरी या समादी या लगु समादी है जहांती की रानी की अन्ति में लीला इस्थली यही है लच्मी मरदानी की देखिए समादी मतलब पहले समझ लीजे जो मरने वाला व्यक्ती होता है मरतक की जो समादी होती है मरतक का जो है स्थान जो दिया जाता है वही समादी कहलाती है तो इसमें सुवद्रा कुमारी चमान जी यही बता रही है कि जहासी की रानी की जो है लक्षमी बाई जी की समाधी की और बता रही है संकेत करते हुए बता रही है कि साधारन सी समाधी दिखाई पड़ रही है जो जहासी की रानी है उनकी जो समाधी साधारन सी दिखाई पड़ रही है इस समाधी में एक राग की धेर से छुपा हुआ है ये जो राग का धेर छुपा हुआ सा दिखाई दे रहा है वास्तिक्ता तो ये आग थी जिसने स्वयम जलकर सुतंत्रता की दिव अलोकिक आर्थी की है जो आपको ये साधारन सी राख की देहर दिखाए दे रही है वास्तिक्ता में तो ये जौला थी एक आग थी जिसने जो है स्वयम जलकर्स वतंसिता की देवी की अलोकिक आगती की है आगे कवित्री कह रही हैं कि यह छोटी सी समाधी प्रतीत होती है यह जो है लगू मतलब छोटी यह छोटी सी समाधी प्रतीत होती है यह जहासी की रानी की समाधी है इस्त्री होते हुए भी एक महिला होते हुए भी वीरपुर्सों के समान संगर्स करने वाली उस रानी लक्ष्मी बाई की अंतिम कर्म इस्थलियत नी अंतिम कर्म करने की जो इस्थल है आत्न बल्दान का इस्थान ये समाधी ही तो है आगे देखते हैं बेटे यहीं कहीं पर यहीं कहीं पर बिखर गए वा भग में विजह माला दी उसके फूल यहां संचित हैं या इस्मति साला सी सहे वार पर वार अंज तक लड़ी वीर बाला सी आहुत सी गिर चड़ी चिता पर चमक उठी जो अला सी अब यहां पर भग मतलब बेटा है तूटी हुई संचित मतलब एक कत्रित इसमतिसाला का मतलब है यादगार और जो आला तो आप समझी रहें जो आला मतलब अगनी है ना जो आला को अगनी कहा जाता है तो यहां पर बता रहे हैं कि जो जासी की रानी की जो समादी है जिस पर कोई विजय माला तूटकर बिखर सी गई है उसी प्रकार जासी की जो रान कि अंग कट कर जहां बिखरे होंगे वह इस्थान यहीं कहीं इसी समाधि के आसपास ही रहा होगा बात समझ रहे हैं कि यहां पर कवित्री बता नहीं है कि जो जहांसी की रानी के जो जहां पर सहीद हुई है वहीं पर जहांपन की समाधि बनी हुई है वहीं पर इनके कहीं अं जो इसमने और के फूल ही जो रानी की प्राइडा करकर रखना सिया औरकिए छो enabling धर मोत सरय की सिरीज से बार बार ओने वाले प्रहार को भी सहन किया, और वीरंगनाओं की समान, गऑन ड़ती हुए अपनी शमक्ती हुई तल्वार के साथ लड़ती हुए, अंत में यग में दी गई आहूती के समान, जैसे यग होता है यग में अंति माहुती दी जाती है उसी प्रकार अंत में एक यग किया हुती की समान मरत्यु सहिया पर चड़ गई अर्थात देश प्रेम के यग में बलिदान हो गई यह अपने को बल्दान दे दिया अपने शरीर का बल्दान दिया और अगनी के समान चमकुटी और उनका यस चारो और फैल गया उ कि आगे देखते हैं कि बढ़ जाता है मान वीर का रण में बली होने से मूह लिवती होती सोने की भश्म यथा सोने से रानी से भी अधिक हमें अब यह समाधी है प्यारी यहां नीहित है संता की आसा की सिंगारी इसमें भी सुन्दर समाधियां हम जग में हैं पाते उनकी गाथा पर निशीत में छूद्र जन्त ही गाते आप बेटे देखिए जो कवित्री सुविद्रा कुमारी श्योहान जी है उन्होंने जो युद्ध में सहीद होने वाले जो वीर होते हैं उ तो मान मतलब समझते हैं सम्मान होता है रान मतलब युद्ध भश्म मतलब राख और नीहित मतलब रखी होई ठीक है नीहित मतलब रखी होई यहाँ पर बता रहे हैं कि जासी की जो रानी है की समाधी है उस पर अपनी भावना को व्यक्त करते हुए कवित्री कह रही है कवित्री कौन सुब्र द्रकुमारी श्योहान जी कह रही है कि युद्ध में बनदान होने से वीर का सम्मान बढ़ जाता है जो युद्ध में जिस प्रकार सुन की भश्म जिस प्रकार एक सुने की भश्म एक अमूल स्थायन हो जाती है उसी प्रकार अमूल आउसदी का काम करती है और सुन से कई अधिक मूलिवति होती है तो कवित्री यहाँ पर कह रहे हैं कि जो रानी की समादी है हमें रानी से भी अधिक प्यारी है क्यों प्यारी है क्योंकि इस समादी में स्वतंतरता की आसा की चिंगारी रखी हुई है तीक है क्योंकि इस समादी पर स्वतंतरता की चिंगारी रखी हुई है आरी बात समझ मैं कि आगे देखते हैं कि इसमें बी सुन्दर समाधियां हम जग में हैं पातें उसकी गाथा पर निशीत में छुद्र जन्तु ही जाते अब आगे बोल रहे हैं आप कवित्री जी आगे बता रही है कि जो रानी की समाधी है अनी की समाधियों की बारे में बताते हुए बोल रही है क्या बोल रही है इस समाधी से बढ़कर हमें संसार में समाधिया मिलते हैं अब इसमें जासी की जो रानी है उनके बारे में बताते हुए वो बोल नहीं है कि जो जासी की रानी है वो अपने प्राणों को सरवश यशो बल्दान देने के बाद जो प्राणों का बल्दान उन्होंने दे दिया है तो जो उनकी समाधी है हमें रानी की समाधी है वो हमें उस समाधी पर क्या है जो सुतंद्रता की आसा है उसकी चिंगारी रख़्ी हुई है अब आगे देखते हैं मैटे पर कवियों पर अमर गिरा में इसकी अमिट कहानी इसने और शद्धा से गाती है वीरों की बानी बुंदेले हर वोलो के मुख़मने सुनी कहानी खूब लड़ी मरदानी वह तो जहासी वाली रानी वह समादी यह चिर समादी है जहासी की रानी की अंतिम लीला इसलिए यही है लक्षमी मरदानी की ठीक है यहाँ पर लक्षमी मरदानी के बारे में बताया जारा है लक्षमी मरदानी मतलब जहासी की रानी की बताया जारा है क्या बताया जारा है कि जो झहासी की राणी है, इस समाधि से बढ़कर हमें और भी समाधियां मिलती है भले ही सुन्दर है विशाल है परंतु रातरी के समय जो रातरी होती है रातरी के समय जींगुर छिपकली उनमें तहल कंदमी करके यशोगान करते हैं यहां पर कहना है किसका रानी लक्ष्मी भाई की बारे में बताया जा रहा है कि जो जहांसी की रानी की शमादी है उस समादी के बारे बताया था कि बहुत से ऐसी समादिया बनी हुई है जो बहुत बड़ी-बड़ी है विशाल है सुन्दर है महान है लेकिन उन समादियों पर राती के समय कौन ? धींगुर् ठीक्विक मतलब राती और छुद्र जन्तु आत मतलब झींगुर् शिपकली तो जो शिद्र जन्तु है धींगुर् शिपकली उनकी čहल कदमी करके यश्गौन करते हैं परन्तों जबकी छासी की जो रानी की समाधी है उसका यशगान कौन कव्यों की अमरवानी करती है जिसमें कव्यों की शंधा रहती है कव्यों का इसने रहता है इस तरह रानी का यशगान कव्यों की करती में हमेशा हमेशा किया जाएगा हमेशा हमेशा के लिए याद रखा जाएगा कि जहांसी की रानी की कवित को जो सुविद्रा कुमारी चुम हां जी ने लिखी उनकी समाध ही के बारे में ने लिखी तो बता ओंधि की आजी क्या करते हैं विचौन करते लेते हैं लेकिन जहासी की जो रानी की समाधी है उस पर जो है कवियों की जो है महान अमर्वानी का एक संदेश दे रही हैं जहासी की रानी की समाधी पर एक हमें अमर संदेश मिलना है कवियों का जिसमें कवियों की सद्धा रहती है इसने भाव रहता है इसी तरह रानी का इ वहां के लोगों के द्वारा हमें बताया गया क्या बताया गया कि जासी की जो रानी ने अंग्रेजों से जम कर लोगा लिया और लड़ते अपने प्रानों को निशावर कर दिया तो इस प्रकारिया भूमी जो है यह बहादुर रानी की अंतिम लीला इस्थली बनी तो यहां यह झाना गाया गया है, गीत गाया गया है, बुन्देले हर वो लो के मुख हमने सुनी कहानी, खूब लड़ी मर्दानी वातों जहासी वाली रानी, यहां पर कवित्त्री जो है बता रही है कि जो ये गीत गाया गया गया गीत है जिस पर जो है जहासी की रानी ने लक्ष्मी बाई ने अंग्रेजों के साथ बहुत जम करकड़ा मुकावला किया और लड़ते लड़ते अपने प्राण निचावर कर दिये और जो यह घूम है ज जहां पर वह बहादुरानी ने अपनी जीवन की अंतिम लीला समाथ कर ली और यहीं उनकी लीला इसलिए निकरम इसलिए लक्ष्मी बाई मरदानी घुरपूर्सो की भात लड़ने वाली लक्ष्मी बाई मरदानी की यहां ही पर ही समाधी है आप लोगों ने बेटे पहले यह कविता प्रिवियस कख्षाओं में पढ़ी होगी बुंदेले हर बोलो के मुख हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वातो जहांसी वाली रानी थी सभी लोगोंने क्लासिक्स में NCRT की बुक में यह कविता है सभी बच्चों ने हमाई समझ से पढ़ी होगी तो यह उसी कहानी उसी जो कविता है उसी कहानी के आगे की कहानी मा कह सकते हो जहांसी की रानी की समाधी पर यह कविता लिखी है और जहांसी की रानी जो लक्ष्मी बाई जी थी तो आप सभी ल आपको अच्छे से समझ में आगया होगा और अच्छे से पढ़िए घर में रहे और पढ़ाई करदें तरिये. Thank you, blood.